नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel remake edupath. पूर्व में बिहार सरकार के शिक्षा विभाग ने जो BPSC से बहाल करने के लिए शिक्षकों के लिए एक नियमावली बनाई थी और जिसका नाम रखा था बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023। उसमें अभी हाल ही में कैबिनेट में एक संशोधन प्रस्ताव गया था जिसे पारित किया गया था। उस संशोधन प्रस्ताव के माध्यम से कुछ उस नियमावली में संशोधन किए गए हैं और जिसके लिए सूचना अभी हाल ही में जारी किया गया है। तो उस अधिसूचना के माध्यम से क्या-क्या पूर्व वाले नियमावली में संशोधन किया गया है, चूँकि ये अधिसूचना नई नियमावली की नहीं है, यह संशोधन जो भी जिन बिंदुओं पे किया गया है उसकी सूचना दी गई। यह संकल्प पत्र नहीं है, नियमावली पूर्व में ही है, यह सिर्फ एक अमेंडमेंट है, ये कोरिजेंडम है। क्लियर है? तो आइए इस वीडियो के माध्यम से उन सारे अमेंडमेंट्स को देखते हैं जिसमें शिक्षकों को कुछ सुविधाएं दी गई है, उनके लाभ को बताया गया है और कुछ अन्य चीज़ें जो उनके अनुशासनात्मक कार्रवाई से संबंधित है। तो आइए देखते हैं और आपके स्क्रीन पे दिख रहा है जो कुछ संशोधन, जो प्रमुख संशोधन है, उन सबको हम यहाँ देखेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आइए देखते हैं। सबसे पहला जो संशोधन है वो नियमावली के शीर्षक में संशोधन है। तो क्या संशोधन है आगे देखते हैं। उसके बाद संशोधन है नियम दो के उपनियम बीस। नियम दो के उपनियम बीस में भी संशोधन किया गया है। संशोधन संबंधित है ये प्रधान शिक्षक से। पूर्व के जो 2023 वाला नियमावली था उसमें संशोधन किया गया है इस आपको नियम दो के उपनियम बीस में। पहले वाला नियम क्या है आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि प्रधान शिक्षक से अभिप्रेरित है बिहार राज्य राज्यकृत प्राथमिक विद्यालय प्रधान शिक्षक नियमावली 2021 के अंतर्गत नियुक्त होने वाले प्रधान शिक्षक। चूँकि हम सबको पता है कि प्रधान शिक्षक की बहाली आरंभ हो गई है, प्रक्रिया चल रही है, आवेदन लिया जा रहा है और आवेदन आप सब भी कुछ ऐसे शिक्षक हैं जिनकी जो अनुभव अवधि उतनी पूर्ण हो गई है, खासकर वो जो पूर्व नियोजित होंगे वो लोग भर रहे हैं, उसी से संबंधित है। चूँकि वो संवर्ग अलग कर दिया गया है इसलिए ये जो संशोधन आया है उसमें इसका जिक्र किया है। क्या है हम आगे उसको देखेंगे। तो यहाँ कुछ संशोधन हुआ है उसको भी देखेंगे। उसके बाद है कि नियम सात के उपनियम छः में भी संशोधन हुआ है और ये जो उपनियम है ये एग्ज़ाम के अटेम्प्ट के बारे में, पहले एग्ज़ाम के अटेम्प्ट के लिए तीन बार कहा गया था, तो अब की बार के जो संशोधन में कुछ अटेम्प्ट्स को बढ़ाया गया है। तो कितना बढ़ाया गया है उसकी भी चर्चा हम यहाँ आगे करेंगे, उसको डिस्कस करेंगे और देखेंगे। उसके बाद है नियम तेरह, इसमें ज़्यादा बदलाव हुआ है और यही हमारे लिए और शिक्षकों के लिए सुविधा की बात यहाँ आई है। तो यहाँ दो आपको उपनियम जोड़े गए हैं, वो उपनियम जोड़े गए हैं तेरह क और उपनियम तेरह ख। तेरह क में फिटमेंट मैट्रिक्स की बात की गई है, जिसमें वेतन के स्ट्रक्चर की बात की गई है ग्रेड वाइज। ग्रेड वाइज कहने का मतलब होता है एक से पाँच, आपको छः से आठ, उसके बाद नाइन टेंथ, नाइन टेंथ हो गया, उसके बाद हो गया एलेवेंथ, आपको एलेवेंथ और ट्वेल्थ, एलेवेंथ और ट्वेल्थ की बात हो गई। क्लियर है। इन इन चारों सेक्शन के बारे में बात की गई कि कितना इनका एंट्री लेवल पे वेतन होगा। उसके बाद अगर ये प्रमोट होते हैं तब उनका वेतन कितना हो जाएगा, प्रमोशन पे कितना हो जाएगा, और अगर वो अपने ही में वरीय होते हैं तब कितना हो जाएगा। इन सारी चीज़ों की चर्चा इस फिटमेंट मैट्रिक्स के माध्यम से की गई है। उसके अलावा है तेरह ख, तेरह ख में प्रोन्नति की बात की गई है कि कितने वर्ष के बाद आप अनुभव प्राप्त कर लेंगे तो आपकी प्रोन्नति हो जाएगी। उसके बाद है नियम चौदह में बहुत सारे अनुशासनिक कार्रवाई जो है आप पे हो सकती है अगर आपने कहीं ना कहीं कोई ना कोई नियम को खंडित किया या अनुशासनहीनता की, तो इसकी चर्चा करेंगे। आइए इस वीडियो में देखते हैं और जो प्रमुख संशोधन हुए हैं जिससे हमें और शिक्षकों को लाभ और सुविधा मिल रही है उसको देखते हैं और जानते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपके एक से एक आग्रह है कि यदि आप वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को अंत देखिए, अंत तक देखिए और अंत तक देखने के बाद यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा। आपका लाइक ही बस मेरा सपोर्ट और समर्थन है, मैं आपसे कुछ नहीं मांग रहा हूँ। यदि आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। तो यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, नहीं तो बहुत सारे बहुत सारे हज़ारों में लोग देखते हैं, अगर एक एक लाइक कर दिए तो बहुत सारा लाइक होगा। बस आपको लाइक तो करना है और कुछ तो मांग नहीं रहा हूँ। लाइक कीजिएगा तो मैं मोटिवेट होऊंगा और, और ऊर्जा से मैं आगे वीडियो और शानदार वीडियो आपके लिए और भी लेके आऊँगा। तो मेरा बस सपोर्ट कीजिए, समर्थन कीजिए, बस यही आपसे मांग रहे हैं। आइए देखते हैं क्या-क्या प्रमुख संशोधन है और इस संशोधन को तो देखेंगे ही देखेंगे, साथ ही साथ पुराना वाले नियमावली में जो भी चीज़ें हैं उस सब की तुलना भी करते चलेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आपके स्क्रीन पे जो दिख रहा है अधिसूचना, वह अधिसूचना अभी हाल ही में जो लागू हुआ है और जो कैबिनेट से प्रस्ताव मंजूर हुआ है और जो अधिसूचित हुआ है नई अधिसूचना वही है। देखा जाए अगर देखते हैं तो यहाँ इसका डेट भी यहाँ आपको दिख जाएगा। ये पुराना है पहले से, लेकिन चूंकि सोलह दो दो हज़ार चौबीस को ये बन के तैयार हुआ था तो अभी हाल ही में ये पारित हुआ है। तो आपके सामने जो है ये नई वाली अधिसूचना है। तो अभी हम लोगों ने जिस चीज़ को देखा कि सबसे पहले कहाँ सुधार हुआ था, यानी संशोधन कहाँ हुआ है, सबसे पहले नाम में। अब देखिए नाम में क्या संशोधन हुआ है। नाम में संशोधन हुआ है आपको संक्षिप्त शीर्षक एवं प्रारंभ। यह नियमावली बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त संशोधन नियमावली 2024 कही जाएगी। तो पुरानी वाली क्या थी? तो पुरानी वाली जो 2023 में आई थी वो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, और पुराने वाले का जो नाम था वो है यह नियमावली बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 कही जाएगी। क्लियर है? तो पुराने वाले को जो है वो 23 कहा गया था और अभी जो सामने हमारे पास है वह है आपको नियमावली 2024, बस इसके वर्ष में अंतर किया गया। क्लियर है? अब है, अब जब आगे देखते हैं तो आगे आपको नियमावली में जो हमने बात किया अभी कि कंडिका 2 में, अब देखिए यहाँ है जो संशोधन है, अभी मैंने बताया आपको कुछ देर पहले बात किया हम लोगों ने कि क्या दो में कंडिका 2 के उपनियम 10 20 में, अब देखिए उपनियम 20 में क्या है, 20 में क्या बदलाव हुआ है, ये चूंकि मैंने मैं 10 कह गया हूँ पीछे, ये 20 है। आपको यहाँ क्या है कि बिहार राज्य अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के नियम 2 के नियम 20 प्रधान शिक्षक का विलोपन। अब देखिए पहले वाले में क्या था कि प्रधान शिक्षक के बारे में वहाँ डिस्कस किया गया था। आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि पुराने वाले नियमावली यानी कहा क्या कहा जा रहा है, वहाँ कहा जा रहा है कि प्रधान शिक्षक से अभिप्रेरित है बिहार राज्यकृत प्राथमिक विद्यालय प्रधान शिक्षक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2021 के अंतर्गत नियुक्त होने वाले प्रधान शिक्षक। तो चूंकि उस नियमावली में प्रधान शिक्षक की बात कही गई थी, उसको वहाँ टैग किया गया था, तो इस संशोधन के माध्यम से उस उप नियम के प्रावधान का क्या किया गया, विलोपन कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि बिहार राज्य अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई की सेवा शर्तें नियमावली 2023 के उप नियम 2 के उपनियम 20 में प्रधान शिक्षक को विलोपित किया जाता है, क्योंकि उसके लिए अलग से संवर्ग बना लिया गया है, जिसकी बहाली आपको की प्रक्रिया चल रही है और इसके आवेदन की प्रक्रिया चल रहा है। और आप सबको एक आग्रह है कि यदि आप उससे रुचि रखते हैं प्रधान शिक्षक में तो इस पर बहुत सारे उसके वीडियो और स्टडी मटेरियल्स उपलब्ध हैं और सारी प्रक्रियाओं की जानकारी दी गई है, तो आप जाके देख सकते हैं चैनल पे। उसके बाद यहाँ अगर बात करते हैं, अभी मैंने स्क्रीन पे डाल ही दिया पुराना वाला, आप देख ही सकते हैं कि पुराने वाले कंडिका 2 के आपके उपकंडिका 20 में क्या था। अब देखिए यहाँ क्या है कि तीसरा जो हमने बात किया था सातवां, सातवां में क्या है, सातवां वाला प्रतिस्थापन जो किया गया है, पुराने वाले सातवें में क्या था और अब की बार सातवें में आपको छठे उपनियम में क्या है। अब अभी वाले में क्या किया गया है, पुराने वाले में पे भी चर्चा कर लेते हैं। आइए पहले पुराने वाले को देखते हैं। पुराने वाले में जो है आपको नियम सात में, नियम सात के और आपको देखा जाए छठे में, तो नियम सात के छठे में है क्या है कि कोई भी अभ्यर्थी, यानी कोई अभ्यर्थी इस नियमावली के अंतर्गत अधिकतम तीन बार परीक्षा में भाग ले सकता है, पुराने वाले में 2023 में। लेकिन नया नियमावली क्या कहता है? नए नियमावली क्या कह रहा है कि बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के नियम सात के उपनियम छः का प्रतिस्थापन क्या है? प्रतिस्थापन में यह कहा गया है कि कोई जो छठे का प्रतिस्थापन होगा, कोई अभ्यर्थी इस नियमावली के अंतर्गत अधिकतम पांच बार परीक्षा में भाग ले सकता है। और पिछले वाले में क्या था? पिछले वाले में था तीन, तो अब की बार कितना बढ़ा है? पांच बढ़ा है। यह संशोधन हुआ है। क्लियर है? आइए आगे देखते हैं। और अगला था तेरह, तेरह में दो जोड़े गए हैं आपको, नियम तेरह क और नियम तेरह ख। अब देखिए, अगर हम देखते हैं कि तेरह क्या था, तो अगर आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि पहले तेरह में क्या था। पहले तेरह में था केवल स्थानांतरण, और स्थानांतरण में जिक्र हुआ था कि विद्यालय अध्यापक का पद स्थानांतरणीय होगा, और दूसरा था उसका मंत्रिमंडल सचिवालय सचिवालय विभाग एवं प्रशासनिक विभाग द्वारा स्थानांतरण के निमित्त समय समय पर निर्गत दिशा निर्देश के आलोक में स्थानांतरण की कार्रवाई संबंधित संवर्गीय पद पर संबंधित नियुक्ति प्राधिकार द्वारा किया जाएगा। और विद्यालय अध्यापक का अंतर जिला स्थानांतरण ऐच्छिक, प्रशासनिक, शैक्षणिक दृष्टिकोण से हो सकेगा। यहाँ वहाँ जिक्र हुआ था, जिसकी चर्चा पहले हम लोगों ने किया है, इसको पूरा पढ़ने की बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है। यानी पहले तेरह में आपको केवल स्थानांतरण का जिक्र है, तो अब की बार तेरह में दो उपनियम जोड़े गए हैं, क, और क में क्या जोड़ा गया है? क में आपको फिटमेंट मैट्रिक्स है और ख में आपको प्रणति। तो पहले देखते हैं कि फिटमेंट मैट्रिक्स क्या है और तेरह क को पहले जानते हैं। पहले इसको पढ़ लेते हैं। बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के नियम तेरह के बाद निम्नलिखित नियम तेरह क यानी फिटमेंट मैट्रिक्स का अंतस्थापन, यानी उसको वहां स्थापित किया जा रहा है। अब क्या इसमें है? बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियमावली 2023 के नियम तेरह के बाद निम्नलिखित नए नियम यानी तेरह क फिटमेंट मैट्रिक्स के रूप में अंतस्थापित किया जाएगा। तेरह क फिटमेंट मैट्रिक्स, इसके अलावा इस नियमावली के प्रभाव होने पर उनका वेतन फिटमेंट मैट्रिक्स के अनुसार ही देगा। जबकि ये नियमावली में फिटमेंट मैट्रिक्स जब ऐड हो गया तो जब से प्रभावी हो जाएगा वेतन का स्ट्रक्चर इसी फिटमेंट मैट्रिक्स के अनुसार आगे बढ़ेगा। अब देखिए, फिटमेंट मैट्रिक्स अनुलग्नक क के अनुसार होगा। यहाँ अनुलग्नक क पे हम चलेंगे और उसको देखते हैं। फिटमेंट मैट्रिक्स इस नियमावली के अनुसार विद्यालय अध्यापकों की नियुक्ति को इंगित करता है। क्लियर है? अब देखते हैं पहले हम लोग आगे देखते हैं कि बिहार राज्य पांचवा में क्या है, बिहार राज्य अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के नियम क के बाद निम्नलिखित नियम तेरह ख। अब तेरह ख को पहले चर्चा कर लेते हैं, करेंगे बाद में, अब पहले चर्चा करते हैं तेरह क की। तो तेरह क का फिटमेंट मैट्रिक्स क्या कहता है यह आइए देखते हैं। नियम जो तेरह क में की गई है यानी फिटमेंट मैट्रिक्स टेबल। अब देखते हैं, हम पहले एंट्री लेवल को देखेंगे कि एक से पाँच में अगर कोई शिक्षक बहाल होगा तो उसका एंट्री लेवल पच्चीस हज़ार होगा, सिक्स टू एट में बहाल होगा अट्ठाईस हज़ार होगा। अगर कोई वरीय होता है सिक्स टू एट में, वरीय की चर्चा हम तेरह ख में करेंगे, वो उसका एंट्री लेवल तीस हज़ार होगा। आपको नाइन टेंथ का एंट्री लेवल होगा, एंट्री लेवल कहने का मतलब जब आप बहाल होंगे इकतीस हज़ार। उसी तरह ग्यारहवीं बारहवीं में बत्तीस हज़ार और वरीय ग्यारहवीं बारहवीं में आपको चौंतीस हज़ार। आपको लग रहा होगा कि आपने यहाँ आठवीं वरीय, छठी और आठवीं का वरीय कहा गया है और एलेवन ट्वेल्थ का वरीय कहा गया है, लेकिन नाइन टेंथ में नहीं कहा गया है और वन टू फाइव में नहीं कहा गया है। तो इसको हम आगे चर्चा करेंगे। ध्यान रखिएगा, यहाँ मैं बताता चलूँ कि वन टू फाइव का वरीय सिक्स टू एट होगा ना, तो इसकी ये तो ऑब्वियस है, ये अंडरस्टूड है। तो सिक्स टू एट के लिए वरीय के लिए एक अलग संवर्ग बनाया गया है, वरीय सिक्स टू एट। उसी तरह नाइन टेंथ का वरीय आपका एलेवन ट्वेल्थ होता है, लेकिन एलेवन ट्वेल्थ का वरीय कौन होगा, उसके लिए एक अलग वरीय संवर्ग बनाया गया है एलेवन ट्वेल्थ नाम से ही। यही है इसमें अंतर, जिसकी चर्चा हम प्रोन्नति में आगे करेंगे तेरह ख में जो नया संशोधन हुआ है। अब देखिए यहाँ जैसे हम लोगों ने अभी जान लिया कि एंट्री लेवल आपका जो भी शिक्षक बहाल होंगे जिस कोटि में, उनका एंट्री लेवल यह होगा। तो नीचे वाला क्या होता है, नीचे वाला यह होता है कि हम सब की जो भी शिक्षक है उनका उनकी वार्षिक वेतन वृद्धि होती है। तो पहले एंट्री लेवल तो यह होगा, दूसरे साल में यह हो जाएगा, तीसरे साल में यह होगा, चौथे साल में यह होगा। होता क्या है कि तीन परसेंट आपको वार्षिक वेतन वृद्धि मिलती है। जब पच्चीस हज़ार में तीन सौ वेतन वार्षिक वृद्धि होगी तो आपको इसके आसपास आएगा, तो इसके आसपास आएगा तो इसी को मान लिया जाता है। मान लीजिए पंद्रह पच्चीस हज़ार का आप तीन परसेंट निकालिएगा तो बनेगा इतना ही। कभी-कभी थोड़ा इधर उधर होता है तो इसको एक इस फिटमेंट मैट्रिक्स में फिट किया कर दिया जाता है। अगर थोड़ा सा भी अमाउंट इधर उधर आपको होता है, पचास से ऊपर जाएगा तो अगले वाले में चला जाता है और पचास से नीचे आता है तो पिछले वाले में चला जाता है। कहने का मतलब यह है कि हर एक साल के बाद आपको यही बढ़ता जाएगा, इसी तरह बढ़ता ये आगे बढ़ता जाएगा क्रमशः कोटि में। वन टू फाइव में इस तरह से बढ़ेगा, सिक्स टू एट में इस तरह से बढ़ेगा, आपको नाइन टेंथ में इस तरह से बढ़ेगा, एलेवन ट्वेल्थ में इस तरह से बढ़ेगा। उसी तरह वरीय वाले में भी ऐसे ही बढ़ता जाएगा। क्लियर है? यही कहानी है। ये है फिटमेंट मैट्रिक्स। अब आते हैं कि वहाँ चर्चा की गई है कि दूसरी, दूसरे संशोधन की। दूसरा संशोधन क्या है? दूसरा संशोधन जो वहाँ बना है वह है आपको तेरह ख में। तो तेरह ख में क्या है पहले देख लेते हैं। अब देखिए, बिहार राज्य जो विद्यालय अध्यापक नियमावली 2023 के नियम तेरह क के बाद निम्नलिखित निम्नलिखित नियम तेरह ख प्रोन्नति का अंतस्थापन, चूंकि तेरह क भी अभी जोड़ा गया इसी में, तो यहाँ तेरह क के बाद तेरह ख जोड़ा जाएगा। वो क्या है कि बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई सेवा शर्त नियमावली 2023 के नियम तेरह क के बाद निम्नलिखित नए नियम तेरह ख प्रोन्नति के रूप में अंतर्स्थापित की जाती है। तो यह किसका होगा? यह प्रोन्नति होगा, यानी प्रमोशन। आपका प्रमोशन कैसे होगा इसके लिए तो देखते हैं कि प्रमोशन हमारा यानी BPSC के से बहाल जो शिक्षक होंगे, यानी इस नियमावली के आलोक में जो बहाल होंगे, उनकी प्रोन्नति की कहानी कैसे होगी। अब देखिए, विद्यालय अध्यापक की श्रेणी, ये पहला वाला है आपका, ये दूसरा वाला कॉलम क्या है, प्रोन्नति के लिए विद्यालय अध्यापक की अगली श्रेणी, और प्रोन्नति की अवधि क्या होगी, यानी किस कंडीशन में प्रोन्नत होंगे, और अभियुक्ति यानी रिमार्क्स क्या होंगे। अब देखिए वन टू फाइव के लिए देखते हैं, अगर विद्यालय की श्रेणी वन टू फाइव है तो क्या होगा वन टू फाइव में। अगर ये वन टू फाइव के विद्यालय अध्यापक आठ वर्ष की सेवा कर लेते हैं तो ये कहाँ चले जाएंगे, ये आपको आ जाएंगे इस सिक्स टू एट के अध्यापक हो जाएंगे। और जब यहाँ हो जाएंगे तो इनको वेतन कैसा मिलने वाला लगेगा, जैसे हम लोगों ने अभी फिटमेंट मैट्रिक्स में देखा है, आपको क्या देखा है वहाँ हम लोगों ने, आइए देख लेते हैं उसको। ये देखिए, जब आठ साल आपका हो जाएगा तो वन टू फाइव के अगर शिक्षक हैं तो वो कहाँ बढ़ के चले जाएंगे, वो आ जाएंगे इस वाले में, इस वाले में, यहाँ पे इस वेतन स्ट्रक्चर में आ जाएंगे। क्लियर है। नाइन टेंथ वाले भी यहाँ आ जाएंगे। फिर अगर सिक्स टू एट के टीचर हैं तो वो यहाँ आ जाएंगे इस वाले में। यही यही है कहानी। तो आइए देखते हैं फिर से कि क्या है वहाँ और क्या कहानी बनती है प्रोन्नति की। अब देखिए वन टू फाइव का हमने देख लिया। अब यहाँ क्या है कि आठ वर्ष की अगर सेवा अवधि आपकी हो जाती है तो वो आप आते हैं सिक्स टू एट वाले में, और आपको जो आपका प्रमोशन जो होगा, जो उपलब्ध रिक्ति होगी उसी के माध्यम से आपका होगा, वेतन स्ट्रक्चर बढ़ जाएगा। उपलब्ध रिक्तियों की बात होती है कि आप उस शिक्षक वहाँ हो भी जाते हैं। अब देखते हैं उपलब्ध रिक्ति रहेगी उसी के अनुसार, ये कंडीशन है वहाँ। अब देखिए सिक्स टू एट में अगर कोई शिक्षक है वह भी आठ साल की सेवा पूर्ण कर लेता है, ध्यान रखिएगा आठ साल सेवा पूर्ण करने के बाद प्रशिक्षित होने से लेके होता है, तो वह कहाँ जाएगा। सिक्स टू एट का जो टीचर है अगर वो वरीय आपको आठ साल का अनुभव प्राप्त कर लेता है तो कहाँ जाएगा, वह जाएगा आपको कक्षा सिक्स टू एट तक के वरीय विद्यालय अध्यापक, जो हम लोग ने देखा था कि सिक्स टू एट में आपको वरीय बनाया था ना, सिक्स टू एट में वरीय बनाया था और आपको एलेवन ट्वेल्थ में वरीय बनाया था, उसी वरीय में आपको वो चला जाता है। क्लियर है? और यहाँ क्या है, वो स्वस्थानिक उत्क्रमण होगा, उसको रिक्ति की आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि सिक्स टू एट का टीचर है उसको सिक्स टू एट का ही होना है, तो अपने स्थान में उसका उत्क्रमण हो जाएगा। क्लियर है? यहाँ है one to five, six to eight के शिक्षक हो जाएंगे अगर वहाँ रिक्ति बनती है, वेतन तो बढ़ ही जाएगा, लेकिन वहाँ शिक्षक भी आपको सिक्स टू एट के हो जाएंगे अगर रिक्ति रहती है उस आपको सब्जेक्ट में, तो क्योंकि ये वहाँ सिक्स टू एट में बहाल जो होता है, सिक्स टू एट के ऊपर जो बहाल होता है वो विषयगत होता है। आइए देखते हैं, वही है नाइन्थ और टेंथ का। नाइन्थ टेंथ में भी है आठ साल अगर आप कर लेते हैं तो आप चले जाते हैं वरीय में, और वरीय का वेतन आपका ध्यान रखिएगा वो समस्थानिक होता है। जो समान स्थान में भी वेतन आपको जिस कोटि में मिल रहा है उसी स्थान में अगले वरीय का वेतनमान आपको मिलता है। और यहाँ क्या होगा, नाइन टेंथ में उपलब्ध रिक्तियाँ जो रहेंगी उन्हीं के अनुसार उनका मिलेगा। क्लियर है? वेतन में चले जाएगा, रिक्ति नहीं रहेगा तो आप, आप नाइन टू टेंथ में ही रहिएगा, वहाँ जो सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं वहीं रहिएगा। अगर रिक्ति हो जाती तो एलेवन ट्वेल्थ में चले जाएगा और जिस सब्जेक्ट में आपका प्रमोशन होगा वहाँ वो आप वहाँ वो जाके पढ़ाइएगा, लेकिन वेतन आपका बढ़ जाएगा। चलिए अगला है एलेवन ट्वेल्थ का। एलेवन ट्वेल्थ में भी कहानी है कि अगर आठ साल का अनुभव आप प्राप्त कर लेते हैं एज ए प्रशिक्षित शिक्षक तो आप एलेवन ट्वेल्थ के वरीय विद्यालय अध्यापक कहलाएंगे और आपका जो उत्क्रमण होगा वो स्वस्थानिक होगा, आपको रिक्ति की जरूरत है नहीं, चूंकि आप पहले से पढ़ा रहे हैं और उसी कोटि में ही रहना है तो आपको रिक्ति की क्या जरूरत है, आपको कहीं जाना है ही नहीं, किसी का किसी के पद पे जाना ही नहीं, आपको अपने पद पर ही आपको प्रमोट करके पैसा बढ़ा दिया जाता है। यही है प्रोन्नति का ये तेरह ख का नियम। यह तेरह ख था और यह तेरह ख जो है ये तेरह क के से कहीं ना कहीं ये कनेक्ट है। तेरह ख जो होगा ये तेरह क का जो फिटमेंट मैट्रिक्स है ये आपको तेरह क इसी को अब एक दूसरे को कहीं ना कहीं आपको कनेक्ट कर रहा है। ये आपको प्रमुख संशोधन इस नियमावली के माध्यम से किया गया था। उसके बाद आपको जो भी किया गया है वो अनुशासनिक कार्रवाई की, यानी आप पे कैसे डिसिप्लिनरी एक्शन होगा, वो अगर आप कोई आप गलती करते हैं तो उसकी चर्चा बहुत ज़्यादा जरूरी आवश्यक है नहीं, बाद में उसकी चर्चा कर लेंगे, चाहे पीडीएफ में उस चीज़ को आप लोग पढ़ लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि उसकी चर्चा भी हो, यानी मैं उसको डिस्कस कर दूँ, सारी चीज़ों को एक्सप्लोर कर दूँ, तो आप उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर, मैं इसको पीडीएफ डाल ही दूंगा, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कहिएगा, मैं ज़रूर उसको डिस्क्राइब कर दूंगा। खैर आज इतना ही, जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। यदि आपने इस वीडियो को देखा है, यदि आपको पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करें, फिर लाइक करें। लाइक ज़रूर करें, एक एक लाइक से बहुत सारे लाइक हो जाएंगे और हमारा वीडियो बहुत सारे लोगों तक पहुंचेगा और मैं मोटिवेट होके और नए तरीके से ऊर्जा के साथ वीडियो बनाऊंगा। Thank you so much, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद, जय हिंद।